यह तो भाईया आना तय है योकलिट विभाजन जो आपका रटा हुआ होगा क्वेश्चन यह यह सब लोग कर सकते हैं ना योकलिट विभाजन प्रमेइका से कि 90 और 144 का मासा यानि HCF अब हिंदी में आएगा तो मासा लिखाओगा अंग्रेजिम लिखाओगा तो यह अब लिखाओगा ठीक मासा का फुल फार्म मात्तम समापवर्तक है एक सी अब का फुल फार्म हाइस्ट कॉमन फैक्टर है और यह क्वेश्चन करना बहुत आसान है दो संख्यां कौन-कौन है नब्बे और 144 यह लिख लेंगे अब इन दोनों में चेक करेंगे कौन छोटा है कौन बड़ा है यह वाली संख्या छोटी यह वाली बड़ी है इसलिए चेक करें जिससे हम पता चले कि हमको भाग किस्से करना है अब लगाएंगे इसमें योकलिट योकलिट विभाजन प्रमेका से यह करना तो उनको भागे है जो हम बहुत पहले स्करते चले आ रहे हैं चोटी संख्या से बड़ी संख्या में भाग नब्वे से 144 में भाग कितने बार जाएगा एक बार नब्वे कम नब्वे कोई दिक्कत घटाओ चार और यहां बचेगा नो पांच चवदा यानि चववन अ अभिर से उसपोल कितना आया चोवन आया जीरो तो नहीं आया यानि प्रक्रिया भी और आगे करनी ये अब पार्ट में से पांच गए तीन अभी सेस्फल कितना आया 36 36 से भाग करेंगे चववन में काम हो जाएगा आपका चववन 36 से कम 36 14 में से छे गए आठ यहां चार चार तिंगा एक अभी सेस्फल जीरो नहीं आया तो इसको चार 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 तो यह देखो तो सेस्फल आ गया जीरो और इस कंडीशन में इस इस्थिति में भाजक और अठारा तो एक्सिए अब क्या होगा चूंकि सेस्फल बराबर जीरो और इस इस इस्थिति में भाजक कितना है भाजक बराबर है अठारा ठीक तो यहीं हो गया इसलिए एच सी अब हाइस्ट कॉमन फैक्टर किसका नब्बे और एको चवालिस का बराबर अठारा ही आपका एंसर